यानी कि पांच क्लासेस हम लोग इस सीरीज़ में कर चुके हैं और अब इसके बाद में हमारी की छठवीं क्लास है और इसमें आज हम सर बच्चों को बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, यानी जिससे आपको हर सब्जेक्ट में, भले वो सर मैथ हो, भले वो आपका cdp हो, भले ईवीएस है, हिंदी, हर सब्जेक्ट में आप लोगों को इस टॉपिक से, यानी कि assessment as a learning, assessment of learning, assessment जो है फॉर लर्निंग, ये सारे टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे।
ऑल सब्जेक्ट के अंदर फॉर लर्निंग।
यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। यहाँ पे जितने भी बच्चे लाइव हैं उन सब बच्चों को पता है कि सर हाँ यहाँ से क्वेश्चन तो आपका हर बार पूछे ही जाते हैं।
तो सर एक बार ये बता दे भाई, ऑडियो वीडियो क्लियर आ रहा है क्या? साथ ही एक बार ये बता दे ऑडियो वीडियो क्लियर आ रहा है ताकि क्लास की शुरुआत करी जाए। ठीक है सर, ठीक है सर। तो ये जो तीन सर, ये जो तीन एस्पेक्ट्स हैं ये हर पेपर में पूछे जाते हैं।
यस सर।
अगर हम यहाँ से बात करें assessment for learning, of learning and as learning, तो सर अगर हम यहाँ पे अगर हम बात करें, सिंपल सी बात है, तो आगे चलेंगे सर। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे सर असेसमेंट फॉर लर्निंग की बात करते हैं। क्या होता है असेसमेंट फॉर लर्निंग? सर आपने देखा होगा कि इसका मतलब ये क्या है कि अधिगम के लिए आकलन।
यानी सर आकलन जो है उसे हम जो करते हैं बच्चों के लिए, तो उसको अगर देखा जाए बच्चों तो तीन प्रकार से डिवाइड कर दिया गया है, उसको क्लासीफाइड कर दिया गया तीन तरीके से, जो सर ने आपको सबसे पहले स्लाइड दिखाई।
हाँ हम्म
उसमें हम लोग सबसे पहले अगर पहली बात कर रहे हैं तो यहाँ पे असेसमेंट फॉर लर्निंग की बात करते हैं कि भाई असेसमेंट फॉर लर्निंग या अधिगम के लिए आकलन क्या होता है, सीखने के
सीखने के लिए आकलन है। अगर मैं सर जैसे जज कर रहा हूँ, क्लास को जज कर पा रहा हूँ कि भाई कमी कहाँ रह जा रही है, ताकि मैं अगली पेडागोजी पेडागोजी क्लास जो हमारी गर्दा सीरीज है और बेहतर लेके आए, आप लोगों के कमेंट पढ़ते हैं ताकि और ज्यादा बेहतर कर पाए, वो आपका असेसमेंट फॉर लर्निंग कहलाता है। दोस्तों ध्यान रखिएगा, यहाँ पर देखिए, यहाँ पे सिंपल सी बात जैसे लिखी गई है अधिगम के लिए आकलन। सर ये है पीपीटी, इसका सिंपल सी बात है, जैसे यहाँ लिखा हुआ है कि अधिगम के लिए मूल्यांकन निर्माणात्मक आलेखन पर आधारित होता है, अर्थात जब हम किसी कार्य को करते समय उसके बीच में ही जांच कर लेते हैं।
लिए। यस सर,
यानी सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, जब हमारा प्रोसेस क्या होता है सर, चल रहा होता है, यानी ड्यूरिंग द प्रोसेस जब हम किसी चीज का आकलन कर रहे होते हैं तो वो अधिगम के लिए आकलन होता है कि बच्चा कितना सीख पा रहा है, कहाँ कमी रह जा रही है,
बिल्कुल सर। जैसे देखा है हमने कि हम जैसे अभी हमने बच्चों को पेड क्लास पढ़ाया, उसमें हम बाद में पूछते हैं भाई आपको क्या समझ में नहीं आया, तो आपको पढ़ाया जा रहा था उसी समय आपसे पूछ लिया जाता है कि भाई आपको अगर कोई डाउट है, कोई भी कंफ्यूजन है तो आप पूछ सकते हो आप।
हम्म क्या समझ में नहीं आया, हम्म
तो वहाँ पर आप सीख रहे हो, हम आपको सिखा रहे हैं। तो सीखते समय आपको लगता है कि सर नहीं, हाँ मुझे सर ये वाला क्वेश्चन समझ में नहीं आया, या मुझे ये वाला जो कॉन्सेप्ट है सर क्लियर नहीं हुआ मेरा, तो हम उसको दोबारा से क्या करते हैं, क्लियर करते हैं।
हम्म
यानी कि हमारे पास वहाँ पर टाइम होता है, आपके पास पूछने का टाइम होता है और हमारे पास बताने का टाइम होता है कि आपकी ये जो है प्रॉब्लम ऐसे सॉल्व हो जाती है। तो ऐसा असेसमेंट जो होता है, ऐसा जो आकलन होता है अधिगम के लिए, वो हमेशा कैसा होगा बेटा आपका असेसमेंट फॉर लर्निंग होता है, जिसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल जो है
फॉर लर्निंग होगा। जैसे सर देखिए ये मैडम जो है, ये कौन है सर, चुन्नी, सुननी है कोई और नाम इनका? जैसे मैडम क्या इनको चाय पिंकी, जैसे मैडम क्या है चाय बनाने की कोशिश कर रही हैं और आज इनके ऑफ़िस की छुट्टी और चाय बनाने के लिए क्या है, सासू माँ ने बोल दिया, अब ऑफिशियल है सर, अच्छी एमएनसी में काम करती हैं, तो क्या है चाय बनाते चाय का क्योंकि ऑफ़िस से बाहर पीने की आदत है, तो यहाँ पे क्या कर रही है, सीधा चाय बनाते हुए बीच में टेस्ट कर पा रही है कि चाय का टेस्ट सही है, चीनी ठीक है, अदरक ठीक है, पानी ठीक पड़ा हुआ है।
पिंकी लग रही है मेरे को तो। हाँ। हम्म।
तो ये चाय बनाते हुए बीच में जो चख लेना और उसमें सुधार किया जा सके, भैया पानी चीनी का कॉम्बिनेशन जो है वो सही है कि नहीं है। ये जो पिंकी बताया सर आपने, तो जो पिंकी जो चेक कर रही है ये असेसमेंट फॉर लर्निंग है।
यस सर।
इसका मेन एक ही ऑब्जेक्टिव है सर, सुधार करना, फीडबैक। अगर हम बात करें इसका एक ही ऑब्जेक्टिव है, क्या है, फीडबैक देना, ताकि इसमें ज्यादा से ज्यादा क्या करा जा सके, सुधार किया जा सके। सबको समझ में आ रहा है? सबको समझ में आ रहा है? कोई बोल रहा है सर गुड्डी है ये, अब वो अलग अलग नाम रख सकते हैं, अपनी आवश्यकता अपनी जरूरत के हिसाब से हम नाम को परिवर्तन कर सकते हैं, क्योंकि सारे नाम काल्पनिक।
थोड़ा सा कुछ और थोड़ा सा समझाने के लिए हमने थोड़ा सा एक एग्जाम्पल और ले लिया है कि यह शिक्षकों द्वारा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान, जो आपने कहा सर, दौरान नियोजित किया जाता है और इसे रचनात्मक मूल्यांकन भी कहा जाता है।
हम्म सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसको क्या बोलते हैं बेटा, फॉर्मेटिव असेसमेंट भी बोलते हैं। फॉर्मेटिव असेसमेंट भी बोलते हैं। प्रक्रिया के दौरान आकलन करना, उसका दूसरा नाम फॉर्मेटिव असेसमेंट है। एक नंबर का सवाल ये भी पूछा गया सर। आगे क्या है
इस तरह के मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य सर शिक्षा में सुधार करना, जो आपने अभी कहा।
सबसे इंपॉर्टेंट बात, दूसरा क्वेश्चन यहां से बनता है कि इससे शिक्षा में सुधार किया जा सकता है।
पूछा जा सकता है सर बच्चों से कि भाई असेसमेंट फॉर लर्निंग का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, तो उसका आंसर आपका इस सेकंड लाइन में लिखा हुआ है।
हाँ हम्म हम्म
तीसरी लाइन कहती है सर कि इस तरह का मूल्यांकन कक्षा की परीक्षणों में, क्षेत्र यात्राओं में, प्रश्नोत्तरी में और तर्क वितर्क तथा चर्चा, रोल प्ले, नाटकता, इन सब में होता है।
यानी हाँ बिल्कुल, जो यानी कि डिस्कशन वाला फॉर्म हो गया सर वो।
यानी कि सर बिल्कुल सर यहाँ पर ये सारे एग्जाम्पल दे दिए हैं, क्योंकि सर कई बार मैं अगर देखूं सर तो जैसे इन्होंने एक एक पॉइंट लिखा है
क्षेत्र यात्रा
क्षेत्र यात्राओं को लेकर के, फील्ड ट्रिप को लेकर के, कई बार बच्चे सर यहाँ पे होते हैं कंफ्यूज। बच्चे सर यहाँ पे कर देते हैं कि भाई क्षेत्र यात्राएं यानी field trip is the example of assessment of learning है, असेसमेंट एज लर्निंग है या असेसमेंट एज लर्निंग है।
फॉर लर्निंग है, फॉर बिल्कुल तीनों में से पूछ रहे किसका बेहतरीन उदाहरण है क्षेत्र यात्राएं या आपका प्रश्नोत्तरी या तर्क वितर्क करना या चर्चा करना, रोल प्ले करना, नाटिकता, ये किसके उदाहरण है दोस्तों? तो ये उदाहरण है फॉर्मेटिव असेसमेंट के अधिगम के लिए आकलन के। सबको समझ में आ रही है?
तो सर बच्चा यहाँ पर क्या करता है, इस वाले एग्जाम्पल को बच्चा ले जाता है असेसमेंट ऑफ लर्निंग में, क्योंकि वो सोचता है कि हम लोग फील्ड ट्रिप पे गए और फील्ड ट्रिप पर हम जाने के बाद हमने वहाँ पे अपने, अपने अनुभव बताए, ठीक है, या अपना सीखा, तो उसने फील्ड ट्रिप को ले गया कहाँ पे, ऑफ में।
ऑफ लर्निंग में, जबकि गलत। हम्म ऑफ में चला गया,
ध्यान रखना बच्चा, जब भी आप फील्ड ट्रिप पे जाते हो तो वहाँ पे आप सीखने के लिए जाते हो, ठीक है, तो वो हमेशा किसमें आएगा आपका, एज लर्निंग में, सॉरी फॉर लर्निंग में।
इसमें क्षेत्र यात्रा में आ जाएगा, एज लर्निंग में आ जाएगा, फॉर लर्निंग में आ जाएगा। अच्छा सर, ये बच्चे क्या कह रहे हैं सर क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवाइए बेटा, इसके बाद आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी करवाएंगे।
ये टेंशन मत लो, अभी हम पहले कॉन्सेप्ट क्लियर कर दें। अच्छा अब देखो दूसरा एक एस्पेक्ट आता है, दूसरा एक एस्पेक्ट सबसे इंपॉर्टेंट क्या आता है, इससे पहले सर मैं इनको ये समझाना चाहूंगा जो कि इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट, जिसमें बच्चा सबसे ज्यादा कंफ्यूज होता है, अधिगम, अधिगम के रूप में आकलन। तो यहाँ पे ये उससे लिंक है थोड़ा सा, तो मैं इसको थोड़ा सा ये समझाना चाहूंगा।
हम्म।
अधिगम के रूप में आकलन, यहाँ पे क्या असेसमेंट एज लर्निंग, इसको सर कई जगह सेल्फ लर्निंग भी बोला गया, हाँ सेल्फ असेसमेंट भी बोला गया, यानी कि खुद का आकलन करना।
सेल्फ असेसमेंट।
सर इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, खुद का आकलन करना। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट एक पिक्चर दिखाना चाहूंगा सर मैं, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, जैसे पीए ट्यूटोरिंग, जैसे कि पीए ट्यूटोरिंग, बच्चा अब आपस में ग्रुप में एक दूसरे को पूछता है, जैसे चिंकी पिंकी ये लोग क्या कर रहे हैं आपस में, गोलू पप्पू आपस में डिस्कशन कर रहे हैं कि तुमने क्या सीखा, जो पेडागोजी की क्लास होती है आपने उसमें क्या सीखा, एक दूसरे से कंपेयर कर रहे हैं, जांचने की कोशिश कर रहे हैं कि मुझे क्या समझ में आया, आपको क्या सुना है।
हम्म।
बच्चा खुद का आकलन कर रहा है, यानी सेल्फ असेसमेंट कर रहा है, तो उसको क्या हम बोलेंगे, अधिगम के रूप में आकलन, जिससे बच्चे को अपनी गलतियां अपने द्वारा ही पता चले।
यानी यहाँ पे लिखा हुआ है कि इस प्रक्रिया के माध्यम से बच्चा यह जानता है कि उसने दूसरों से कितना ज्यादा और कितना कम सीखा।
यानी गोलू ने पप्पू से कितना ज्यादा सीखा या उससे कितना कम सीखा, कौन सा पॉइंट उसे समझ में नहीं आया। बेटा बात समझ में आ रही सर? यहाँ पे काफी
इसीलिए इसमें बच्चे जो है नियमित रूप से अपना और सहपाठियों का आकलन निर्धारित करते हैं तथा तय करते हैं कि आगे अधिगम कैसे होना चाहिए।
कैसा होना चाहिए कि मुझे भी हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाए।
Exactly exactly.
ये यहाँ पे क्या हो जाता है, असेसमेंट एज लर्निंग। अब बेटा हम चलते हैं तीसरे वाले पॉइंट की तरफ, जो कि थोड़ा सा इसके बिल्कुल डिफरेंट है। अब अधिगम का आकलन वेरी इंपॉर्टेंट, ये बच्चे को बहुत ज्यादा कंफ्यूज करता है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ऑफ लर्निंग लिखा हुआ है।
तो सर अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, अगर सब बच्चों से क्वेश्चन पूछा जाए, पहले से इसे बताते फिर आएंगे, फिर क्वेश्चन आएगा।
हाँ जैसे यहाँ पे अधिगम का आकलन, दोस्तों ध्यान रखिएगा, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ऑफ लिखा हुआ है और का लिखा हुआ है। ऑफ की बात कर रहे हैं और का लिखा हुआ है। यहाँ पे सिंपल सी बात है, जो चीज हो चुकी है, मैं सर अगर यहाँ पे बिल्कुल प्रैक्टिकल लिखूं, जो चीज हो चुकी है यानी जो चीज पास्ट की बात कर रहे हैं, जो चीज पास्ट में हो चुकी है उसके बारे में आकलन करना आपका क्या कहलाता है, असेसमेंट ऑफ लर्निंग कहलाता है।
हम्म।
जैसे सर यहाँ पे, जैसे यहाँ पे साफ साफ लिखे एक बार ये पढ़ते हैं।
यानी कि सर अधिगम का मूल्यांकन जो है योगात्मक मूल्यांकन कह लो, या इसको हम लोग समेटिव का असेसमेंट का है।
दूसरा पॉइंट ये है सर, एक नंबर जैसे आपने बताया सर, जैसे वहां पे assessment for learning formative assessment कहलाता है, रचनात्मक कहलाता है, यहाँ पे सर ये वाला क्या कहलाता है, समेटिव, यानी कि योगात्मक आकलन जिसे बोलते हैं।
बिल्कुल।
एक नंबर का ये बहुत ही वैलिड पॉइंट है, ये कई बार पेपर में पूछा गया है
दोस्तों एक चीज ध्यान समझिएगा जहां पर कि असेसमेंट फॉर लर्निंग किसका एग्जाम्पल था? फॉर्मेटिव का।
फॉर्मेटिव का।
असेसमेंट फॉर लर्निंग किसका था? फॉर्मेटिव का।
फॉर्मेटिव का,
असेसमेंट एज लर्निंग किसका एग्जाम्पल हो जाएगा?
सेल्फ असेसमेंट का,
सेल्फ असेसमेंट का। और वो आएगा किसमें? फॉर्मेटिव में ही आएगा।
फॉर्मेटिव में आएगा सर, उसी के अंतर्गत आता है
ठीक है कि अगर आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट ऑफ लर्निंग है, ऑफ की बात हो रही है, यानी कि सर काम होने के एंड की बात हो रही है, तो समीक्षा किसमें जाएगा? वो समेटिव में जाएगा।
समेटिव में,
तो एक एग्जाम्पल किसका हो गया आपका? आपका समेटिव का हो गया
समेटिव का। और यहाँ पे सर सबसे बड़ी बात क्या है, पास या फेल के बारे में बात करी जाती है, पास होगा या फेल होगा। यहाँ पे ये चीज आकलन करी जाती है, सुधार नहीं होता, यहाँ पे खाली डिसीजन दिया जाता है। ठीक है, यहाँ पे सर जैसे लिखा हुआ, काम को खत्म करके उसकी जांच करते हैं कि हमने कितना सीख लिया जब कोई काम खत्म हो जाता है।
होता है।
जैसे सर अभी क्या करेंगे, जैसे हम लोग क्या करेंगे, जैसे हम लोग सारी मेहनत कर ली और ctet का एग्जाम होगा सर, ctet का एग्जाम हो, मान लीजिए दिसंबर की बात कर रहे हैं, तो आपके 150 में से कितना स्कोर आया, 140 आ गया, ये आपका क्या हो गया, असेसमेंट ऑफ लर्निंग हो गया, क्योंकि सारा गेम खत्म हो चुका, अब आपका ये स्कोर आ गया आपके cdp में 30 में से 30 और ईवीएस में 30 में से 30।
बिल्कुल जी सर, ऑफ लर्निंग हो गया।
तो बच्चे ये चीज समझ में आ गई, ऑफ और का का क्या मतलब है, बताइए, तीनों चीजें समझ में आ गई कि नहीं है मुझे कमेंट।
देखो बच्चों ध्यान रखिएगा, ये तीन चीज़ें हम आपको इसलिए बता रहे हैं, इसके बाद हमारे एमसीक्यू होंगे इस पर बेस्ड, क्योंकि ये आपसे थ्योरी बताना थोड़ा ज़रूरी था हमारे लिए, जिससे आप लोगों के कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएं, और कॉन्सेप्ट क्लियर करने के बाद फिर आप आसानी से अपने क्वेश्चंस को बड़ी आसानी से कर सकते हो, क्योंकि कॉन्सेप्ट क्लियर करना सर बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म बहुत जरूरी है सर, उसके बिना सवाल। और हम चाहते हैं साथियों जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अब इसके बेसिस पे आए हुए हैं वो आप लोग खुद करें, ताकि आप लोगों को समझ ज्यादा है। बाकी मैं टिक टिक कराता हूँ, उसका कोई फायदा नहीं। सर आगे चलते हैं, आगे चलते हैं सवालों की तरफ।
हाँ,
अब वो सवाल देखते हैं जो बच्चा, आप देखिए ये है बच्चे का ctet का फाइनल एग्जाम। अब ये जैसे क्या है, फाइनल एग्जाम है, ये किस चीज का, ये कौन सा आकलन है, आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा। असेसमेंट फॉर लर्निंग है, ऑफ लर्निंग है या एज लर्निंग है, मुझे ये कमेंट करके आप लोग बताइएगा। और आंसर भाई 1400 बच्चे देख रहे हैं, तो अभी 1400 में से आंसर जो है खाली 100 बच्चे दे पा रहे हैं। ये देखो, ये बड़ी क्रिटिकल सिचुएशन है। ठीक है बेटा, तो सभी लोग आंसर दें और अच्छा लगता है जब यहाँ पे सभी लोग जैसे कोई फिर जैसे कुछ बच्चे सर बहुत अच्छा रिप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे वो बता भी रहे हैं सर कि इसको ये क्या बोलेंगे, समेटिव असेसमेंट बोलेंगे या असेसमेंट, असेसमेंट ऑफ लर्निंग बोलेंगे।
या फिर लर्निंग असेसमेंट ऑफ लर्निंग बोलेंगे।
सर बिल्कुल सही कह रहे हो, ये भी कई बार पेपर में पूछा गया, चाहे समेटिव की बात करें, असेसमेंट ऑफ लर्निंग की बात करें, फाइनल एग्जाम मतलब ये हो जाता है। सबको क्लियर हो रहा है, असेसमेंट ऑफ लर्निंग बता रहे सर, सभी लोग सही बता रहे हैं।
चलिए
चलिए सर, अब यहाँ पे हमने बताई दी सबको।
यहाँ पर बिल्कुल हमने समझा दिया है, इसको थोड़ा सा और बच्चों को हम थोड़ा क्लैरिफाई करें तो बेटा ध्यान रखना, कुछ पूर्व निर्धारित मानकों के विरुद्ध शिक्षार्थियों की उपलब्धि पर केंद्रित, जिसे हम क्या कहते हैं, योगात्मक मूल्यांकन के रूप में जाना जाता है। आमतौर पर शिक्षक शिक्षार्थियों ग्रेड या फिर रैंक करने के लिए इस प्रकार का क्या करते हैं सर, आंकलन करते हैं।
सर यहाँ पे एक सवाल पूछा जाता है, वैसा कौन सा आकलन है जिसके द्वारा ग्रेड और रैंक दी जाती है कि बच्चे का ग्रेड ए आया या उसकी रैंक 1 आई।
ये कौन सा आकलन होता है, ये आप लोग कमेंट करें, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है,
और इसलिए सर यहाँ पे डाल दिया कि ऐसे परीक्षाओं आंकलन के लिए लिखित परीक्षा शामिल है, यानी कि हाफ ईयरली या ईयरली जो परीक्षा होती है आपके एंड में, वो इसकी शामिल है इसमें।
शामिल होती है। अब ये आप लोग सभी बताएं, वो भी शामिल है, ये इसका सबसे इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे काफी लोग लिख रहे हैं सर असेसमेंट ऑफ लर्निंग की बात कर रहे हैं, जो मैंने अभी आपको यहाँ पे पीछे बताया, जिसके थ्रू ग्रेड दिए जाते हैं, जिसके थ्रू आपके मार्क्स दिए जाते हैं पास या फेल के बारे में, समेटिव असेसमेंट बता रहे हैं, बहुत शानदार बता रहे हैं और काफी अच्छा बता रहे हैं भाई।
समझाया।
अब चलते चलते हैं सर क्वेश्चंस की तरफ और देखते हैं क्वेश्चंस में क्या क्या छुपा हुआ है, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो पूछे गए हैं, ठीक है सर।
यस सर,
अच्छा ये देखेंगे अब सर जैसे पहला सवाल आता है, और ये क्या है, ऑनलाइन पेपर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो अभी 2021 में पूछे गए हैं।
ये रहा पहला क्वेश्चन।
प्लीज सभी लोग बड़े ध्यान से खेलिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
सर इसमें फॉन्ट नहीं है क्या आपका वाला? वो इसमें ज़्यादा फॉन्ट नहीं है हिंदी वाला, दिक्कत करेगा,
आगे के सवाल लेंगे, सब भी ऐसा हो रही है सर।
ये सब में होगा फिर।
साथियों क्या है, आज तो एक भाई एक चीज गड़बड़ हो गई है, चलो सर कोई बात नहीं, समझाने की कोशिश करते हैं आपके।
इंग्लिश में समझा देंगे बच्चों को, कुछ जो मैंने डाले हैं कुछ क्वेश्चन में ऐसे होंगे जो मिलेंगे क्वेश्चंस इनको बच्चों को।
सर आज तो थोड़ा सा माफी मांगेंगे साथियों क्योंकि भाई हम्म
हाँ कोई नहीं, अभी कुछ क्वेश्चन हमारे पास हैं। फॉन्ट एक्चुअली में सर आपने बताया जैसे स्टूडियो चेंज किया है, ठीक है, तो हमारे इस वाले में वो फॉन्ट नहीं है जो हिंदी में कंटेंट लिखा था, लेकिन एक बार हम उनको क्वेश्चन समझाते हैं, हिंदी में हम लोग एक्सप्लेन कर रहे हैं।
पहले सर यहाँ से शुरू कर लेते हैं ना।
हाँ पहले यहाँ से कर लेते हैं।
हाँ, उसने अपने छात्रों के साथ यात्रा पर चर्चा की।
हम्म
क्या क्या यात्रा पर चर्चा की और उसे किस रूप में समझा जा सकता है। He discuss the journey with his student so how it can be understood. यात्रा पर सर चर्चा की है।
बिल्कुल सर,
अब क्या हो जाएगा, ये शिक्षण का मूल्यांकन है,
यानी असेसमेंट ऑफ टीचिंग है,
टीचिंग है, शिक्षण के लिए मूल्यांकन है,
असेसमेंट फॉर टीचिंग हो गया,
या मूल्यांकन के लिए शिक्षण है, या मूल्यांकन का शिक्षण है। आप सभी लोग कमेंट करके बताएं। देखो सर यहाँ पे आना आंसर आना शुरू हो गया।
बिल्कुल
हम्म बेटा इंग्लिश में हिंदी में बताएं, दोनों लैंग्वेज में बताएंगे। कहीं अगर मान लो फॉन्ट की दिक्कत है, मैं आपको बाइलिंगुअल क्वेश्चन हिंदी में भी समझाऊंगा और इंग्लिश में भी समझाऊंगा, थोड़ा सा आप लोग सपोर्ट करें उसके अंदर। अब यहाँ पे बताएं, discuss the journey with his friend, अपनी वो जर्नी हो चुकी है उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं बेटा। आंसर यहाँ पे सभी लोग बताएं, 1700 बच्चे देख रहे हैं, 1700 बच्चे आंसर करें यहाँ पर।
हाँ सर, सारे करेंगे बच्चे।
तो सर यहाँ पे देखिए क्या होता है, सिंपल सी बात है, असेसमेंट फॉर टीचिंग की बात कर रहे हैं भैया, उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं और क्या डिस्कस कर रहे हैं कि वहां पे क्या क्या देखा है, क्या ऐसा करा जा रहा है, ठीक है sir.
Yes sir,
Assessment for learning की बात कर रहे हैं सर, यहाँ पे बिल्कुल सही का असेसमेंट फॉर टीचिंग की बात कर रहे हैं सर, क्योंकि बच्चा जो है कितना सुधार करा जाए और क्या बेटर होगा।
फॉर लर्निंग, बिल्कुल
सर देखो यही एक कॉन्सेप्ट है जो बच्चे को जो समझ में आना चाहिए सर। आगे चलें सर।
बिल्कुल सर। ईवीएस के लिए रचनात्मक आकलन होगा, तो सर रचनात्मक आकलन जो है वो आपका अधिगम के लिए होगा, हाँ असेसमेंट फॉर लर्निंग, या फिर असेसमेंट ऑफ लर्निंग, या फिर असेसमेंट एज लर्निंग, या फिर असिस्टेंट असेसमेंट अबाउट लर्निंग।
अब सर यहाँ पे बात करें सर, इंग्लिश में बता दें इस क्वेश्चन को। हाँ, एज लर्निंग, यानी हाँ बिल्कुल ये चार ऑप्शन हो जाएंगे कि what is the purpose of formative assessment in EVS.
ठीक है,
अगर हम यहाँ पे बात करें फॉर्मेटिव असेसमेंट का क्या पर्पस होगा सर ईवीएस के अंदर, ठीक है ना।
बिल्कुल सर,
ये हमारा क्वेश्चन है, रचनात्मक आकलन का क्या पर्पस होगा ईवीएस के अंदर। आप लोग सभी लोग कमेंट करके बताएं, ठीक है भाई। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ईवीएस के लिए रचनात्मक आकलन, अधिगम के लिए आकलन, या का आकलन के रूप में आकलन, या के बारे में आकलन। सर थोड़ा कंफ्यूजिंग है, कंफ्यूजिंग वाला है।
बिल्कुल सर, कंफ्यूजिंग वाला है। और सबसे बड़ी बात यह सर कि अभी जस्ट मैंने थोड़ी देर पहले बच्चों को बताया भी था कि रचनात्मक मूल्यांकन के क्या क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं दोस्तों।
रचनात्मक में हम्म
तो बेटा ध्यान रखिएगा, रचनात्मक मूल्यांकन के अंदर एक तो फॉर आएगा, वो तो एग्जाम्पल है ही सर, और सर एस भी होगा, यानी कि ए भी होगा और सी भी होगा।
फोर आएगा, एस भी होगा और सी भी होगा।
तो ऑप्शन दोनों में से भाई इसमें कौन सा आ रहा है जिसमें ए और सी दोनों ऑप्शन आ रहे हो?
सर यहाँ पे आ रहा है सेकंड वाला। और ये सर क्या है ना, ये ऐसे सवाल है जो आपको सोचने पर मजबूर करेंगे, ये रटने वाले सवाल नहीं है। और बेटा समझिएगा, जितने भी लोग हैं समझने की कोशिश करिएगा, चाहे पांच सवाल करें लेकिन पांच सवाल समझ के कीजिएगा, क्योंकि रचनात्मक आकलन बेसिकली किस लिए कराता है, फॉर्मेटिव असेसमेंट सीखने के लिए करा जाता है कि आप कितना सीख पा रहे हैं और मैंने सोलंकी सर से कितना सीखा ईवीएस में, सर ने मुझसे cdp में कितना सीखा।
बिल्कुल
सर ये क्या होता है आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट के अंदर काउंट होता है।
एग्जैक्टली।
सबको समझ में आ रहा है बेटा, हम इतना प्रैक्टिकली इससे ज्यादा क्या बता सकते हैं, क्यों सर?
अगर बेटा फिर भी कोई डाउट रहे तो आप कमेंट करिएगा, कमेंट में देख रहा हूँ आप लोगों की, पूछिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर ऐसा प्रश्न अगर आपको मिल जाए जहाँ पर दोनों ऑप्शन दे रखे हो, एस भी दे रखा हो और फॉर भी दे रखा हो, तो देखो ये तो भाई अगर ये पूछता क्वेश्चन यहाँ पर सीधा सर अगर आपसे पूछता कि भाई ये बताइए सर कि रोज योगात्मक मूल्यांकन या समेटिव मूल्यांकन का इसमें से कौन सा एग्जाम्पल है, तो दोस्तों हमारा आंसर क्या आया था?
हम्म और आगे कॉम्बिनेशन है, हाँ
सीधा सीधा
अधिगम का आकलन समेटिव की बात करता तो सर बिल्कुल सही बात है, अगर समेटिव की बात करता यानी योगात्मक की बात करता तो अधिगम का आकलन हो जाता सर, क्योंकि हो चुका है वो ऑलरेडी पास्ट की बात कर रहे हैं।
बी आ जाता, आंसर बन जाता। एग्जैक्टली
बेटा क्वेश्चन को कितना ही ट्रिकी कर लें लेकिन आपको कंफ्यूजन नहीं होना। और जो पेपर में अब सवाल आ रहे हैं सर ये कॉम्बिनेशन वाले आ रहे हैं, सीधा डायरेक्ट सवाल नहीं आ रहे हैं।
एग्जैक्टली
ठीक है साथियों, आगे चलें, आंसर हमारा हो जाता है टू।
बिल्कुल आगे बढ़ते हैं।
थर्ड सवाल, शिक्षा में आकलन किसके लिए महत्वपूर्ण है? अब देखिए यहाँ पे इन एजुकेशन में बेटा इंग्लिश में भी लिख रहा हूं, in education assessment is important for whom.
बेटा ये क्वेश्चन बड़ा कंफ्यूज करते हैं कि भाई कौन सा कैसे आंसर बनेगा, तो इसलिए हम आप लोगों के लिए पहले थ्योरी का कॉन्सेप्ट समझा दिया और आप लोगों के लिए क्वेश्चन से लेके आए हैं जिससे आप चीज़ों को समझ सकें।
ठीक है, अब हाँ शिक्षा में आकलन क्यों जरूरी है सर?
तो सर असेसमेंट फॉर लर्निंग हो गया पहला तो, हाँ।
हम्म
दूसरा हो गया सर आपका छात्रों में भेदभाव।
अब देखो सर यहाँ पे सिंपल सी बात आ रही है, छात्रों में भेदभाव करने के लिए करना है क्या सर?
नहीं सर,
बिल्कुल ही लॉजिकल है, तुरंत काट दें सर।
छात्रों की श्रेणी के लिए करोगे क्या?
छात्रों में श्रेणी यानी एक तरीके से बांटने के लिए सारे 80 परसेंट वाले बच्चे ए सेक्शन में एडमिशन लेंगे, सारे 60 परसेंट वाले बच्चे बी सेक्शन में एडमिशन लेंगे। ये बांटना सर सही है क्या?
ना।
तो मेरे को लगता है सर ये भी गलत है, ये भी गलत है। आप लोग आगे बताएं, आगे चलें सर,
दूसरा सर बेहतर अंक प्राप्त करने के लिए
खाली नंबर्स के लिए करेंगे काम,
सर, अगर बच्चा यहाँ पर अधिगम के लिए जब सीख ही लेगा तो नंबर तो उसके अच्छे आएंगे ही।
अपने आ ही जाएंगे, ऑटोमेटिक आ जाएंगे। तो सर इसमें जो बात कर रहे हैं आंसर्स की, जैसे ये लोग बता रहे हैं कि ए वाला ऑप्शन बेहतर अंक प्राप्त करने के लिए बेटा समेटिव होता है। जब बच्चा यही सुधार कर लेगा कि पिछली बार मेरे cdp में उनतीस नंबर आए थे, अब तीस कैसे आएंगे, यही सुधार कर लेगा।
हम्म।
साठ में से मेरे साठ लाने के लिए मैं जो गलती पहले कर रहा था अब वो नहीं करनी है, तो ये अधिगम के लिए आकलन कहलाएगा सर, सीखने के लिए आकलन। साथ ही समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, एक बार कमेंट करके बताएं।
तो, तो ये यानी कि भाई आपके शिक्षा में आकलन किसके लिए महत्वपूर्ण है, तो सीखने के लिए, सीधी सी बात ये है।
हाँ, और यहाँ पे जब भी आएगा सर हमेशा यही ऑप्शन आता है कि सीखा जाता है, बच्चा सीखने की कोशिश कर रहा है।
ठीक है, बिल्कुल।
चलो सर आपने ये वाले क्वेश्चन दोनों टाइप का रखे थे, अब देखो सर ये इंपॉर्टेंट
अच्छा सर, यहाँ पर देखो मैंने ये एक्सप्लेन भी कर दिया है कि अधिगम के लिए आकलन एक प्रकार का क्या है सर, आकलन कार्य है जो किसी छात्र शिक्षार्थी की मौजूदा क्षमता का आकलन करने के लिए किया जाता है और यही पता लगाया जा सके कि किसी को दिए गए कार्य को सीखने में वो कितना सक्षम है, कितना सीख पा रहा है।
सक्षम है, यानी बच्चा कोई काम कर रहा है तो कितना सीख पा रहा है और उसको बेहतर कैसे कर सकता है।
बिल्कुल
अगर हम बात करें बेटा बेहतर कैसे कर सकता है, मेरी बात सबको समझ में आ रही है? तो बड़े इतने लोग देख रहे हैं, अगर अच्छा लग रहा है ना, आप सुने कितनी एडवर्स सिचुएशन है, स्टूडियो में प्रॉब्लम होने के बाद उनका जो भी अवेलेबल है कराएंगे क्लास सर जरूर।
बिल्कुल सर।
तो आप सभी लोगों को बेटा फर्ज बनता है प्लीज सभी लोग लाइक और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ठीक है भाई।
और भाई आज हम लोग क्लास के बाद अभी ना ध्यान रखना ट्रेंड वाले क्वेश्चंस, ईवीएस में जो ट्रेंड वाले क्वेश्चंस होते हैं सर, जहां बच्चा फंस जाता है, नहीं कर पाता है, वो क्वेश्चन में आज कराएंगे हम दोनों मिलकर के इस क्लास के बाद ही आज ही।
इस क्लास के बाद शुरू कराएंगे। और मॉर्निंग में हमने मैप वाले सवाल कराए थे,
हाँ मॉर्निंग बेटा अगर आपने देखा होगा तो मैप वाले क्वेश्चन कराए थे, आई हो आपने देखा होगा वो सेशन।
हम्म ठीक है बेटा, आगे चलें, आगे चलें। अब जैसे ये क्या
आगे से सवाल है कि मिस सिंधु ने एक शैक्षणिक वर्ष की शुरुआत में छात्रों का, छात्रों की क्षमताओं को निर्धारण करने के लिए उनकी कक्षा में प्रश्न पत्र सत्र आयोजित किया, तो भाई इसमें से कौन सा मूल्यांकन कहा जाएगा उसको?
प्रश्न उत्तर सत्र आयोजित करा सर, अभी आपने जो पढ़ाया था ना उसी के अंदर एक टर्म लिखी हुई थी, यानी क्लास में क्या है, क्वेश्चन आंसर का एक राउंड डिस्कस करा गया क्लास को शुरू करने से पहले, ठीक है, क्वेश्चन आंसर का एक राउंड डिस्कस करा गया है।
यस, बिल्कुल लिखी हुई थी, बिल्कुल
तो ये मूल्यांकन किस तरीके का मूल्यांकन होता है छात्रों की क्षमताओं का निर्धारण करने के लिए कि बच्चा कितना सीख पा रहा है।
एग्जैक्टली। तो भैया ये फॉर्मेटिव में आएगा, समेटिव में आएगा या नैदानिक में आएगा, किस वाले आपके असेसमेंट के अंदर आएगा।
हम्म एसएसटी की प्रॉब्लम दूर करो सर। एसएसटी के लिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि सर तो बहुत अच्छा पढ़ा ही रहे हैं वहाँ पे एसएसटी, आपको एक एक्स्ट्रा एफर्ट लेके सर एक एसएसटी की pedagogy, ठीक है ना, एक एडिशनल क्लास करवानी पड़ेगी सर एसएसटी की, कि बच्चों की देखो रिक्वेस्ट है सर, और हम उनकी रिक्वेस्ट मानना हमारा फर्ज बनता है सर, ठीक है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल बेटा, एक ऐसे ही हम क्लास करा देंगे, ठीक है, टेंशन न लो आप लोग, करवाते हैं सर एक बच्चों के। हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल
बाकी फैकल्टी बढ़िया पढ़ा रहे हैं बेटा, उसमें हम एडिशनल एफर्ट कर रहे हैं। तो सर ये क्या कहलाएगा, रचनात्मक, योगात्मक और आपका नैदानिक और संचित।
बिल्कुल
अब देखो सर यहाँ पे काफी बच्चों का आंसर आ रहा है सर, ये जो है रचनात्मक कहलाएगा। इसको बात करें बेटा तो ये फॉर्मेटिव हो जाएगा, इसको बात करें तो ये समेटिव हो जाएगा, इसको बात करें तो ये डायग्नोस्टिक हो जाएगा।
बिल्कुल।
और सर इसको क्या बोलेंगे, संचित मेरे को क्लियर नहीं हो रहा है, हिंदी का टिपिकल वर्ड है,
हाँ सर, मुझे थोड़ा सा कम्युनिकेट होगा कुछ शायद।
कोई बात नहीं। अब जो भी है, जो यहाँ तक मेरे को क्लियर, इसलिए कहता हूँ हिंदी इंग्लिश दोनों तो ये इंग्लिश में काफ़ी आसान वर्ड हो गया, हिंदी में काफ़ी,
हाँ दोनों होना चाहिए। नहीं आज थोड़ा सर फॉन्ट की वजह से दिक्कत आई है, ठीक है,
कोई बात नहीं सर, लेकिन ये कि स्टूडेंट्स को हम समझ रहे हैं सर, ठीक है भाई जी सर, आप लोगों से अच्छे तरीके से समझ में आ रहा है, thank you भाई, समझ में आ रहा है, धन्यवाद। तो अब यहाँ पे बेटा किस तरीके से हो जाएगा, जैसे कि आप लोग बता रहे हैं रचनात्मक, अभी आपने पीछे बताया भी था, क्वेश्चन आंसर हो जाए चाहे डिस्कशन है, हाँ
पहला ही होगा सर, रचनात्मक होगा। भाई क्विज जो होते हैं आपके, या फिर आप बच्चों से क्लास में पूछ लिया आपसे, जैसे अभी क्वेश्चनिंग कर लिया आपसे, प्रश्न बस पूछ लिए, वो सारे किस में आ जाएंगे, फॉर्मेटिव में।
हाँ फॉर्मेटिव में आ जाएंगे, ठीक है सर। अच्छा एक चीज और है सर, डायग्नोस्टिक क्या होता है,
डायग्नोस्टिक के बारे में अगर सर बच्चों को समझाया जाए, हाँ तो सर होता क्या है, कई बार बच्चे के साथ में सर कुछ बहुत सारी ऐसी दिक्कतें आ जाती हैं कि बच्चा कहाँ दिक्कत कर रहा है, आखिर बच्चे की परेशानी क्या है, बच्चा क्यों नहीं सीख पा रहा है, ठीक है
डायग्नोस्टिक टीचिंग क्यों नहीं सीख पा रहा है, उस कारण का पता लगाने के लिए, उस कारण का पता लगाने के लिए डायग्नोस्टिक टीचिंग करा जाता है। डायग्नोस करना मतलब उसकी प्रॉब्लम को एग्जैक्टली जानना कि बच्चा अच्छा परफॉर्म क्यों नहीं कर पा रहा है, इसका एग्जैक्ट रीजन क्या है।
भाई। जैसे आपने हमने आपको कल बताया था डिसलेक्सिया के बारे में, डिस लर्निंग डिसेबिलिटी पढ़ाई थी सर बच्चों को।
हाँ।
अब मान लो किसी तरह से बच्चे को आपका डिसलेक्सिया की प्रॉब्लम है, उसको लिखने उसको पढ़ने में चीज़ों को दिक्कत आती है, और आप बच्चों को समझ रहे हो बच्चा मेरा मंदबुद्धि है, बच्चे को समझ में नहीं आता।
हम्म
जैसे सर तारे ज़मीन पर हुआ था वो मूवी जो थी, हाँ उसमें ये तो हुआ था सर, बच्चे को समझता था बच्चा ये बेकार है, बच्चा को बुद्धि नहीं है, बच्चा समझ नहीं है, बच्चा पागल तो नहीं है कहीं, लेकिन कभी भी डिसलेक्सिया का संबंध बुद्धि से नहीं होता, उसको अक्षर को पढ़ने में दिक्कत होती थी।
हाँ सर, ईशान अवस्थी के साथ बुद्धि से नहीं होता है
तो सर अगर मान लो किसी बच्चे को ऐसी दिक्कत है, जब तक उसको डायग्नोस नहीं किया जाएगा तो सर उसके तब तक के लिए
उसका मेन कारण पता लगाना, और जब कारण पता लग जाएगा तब क्या होता है बेटा, एक वर्ड आ जाता है आपका रिमीडियल टीचिंग,
रेमेडियल टीचिंग। बिल्कुल
ठीक है, डायग्नोस्टिक और रिमीडियल यानी इसकी उपचारात्मक शिक्षण। अब बच्चे का उपचार कर दिया जाएगा, जो भी बच्चे के साथ समस्या आ रही है उस समस्या का उपचार कर देना आपका जो है रिमीडियल, उसका सॉल्यूशन दे देना सर, जो यहाँ दे रखा है।
बिल्कुल।
आगे चलें सर। अच्छा देखिए अब रचनात्मक, इससे बहुत प्रश्न बनते हैं।
बिल्कुल सर, तो इसके बारे में थोड़ा सा मैंने इसको एक्सप्लेन भी कर दिया है, कुछ बच्चों को जो डाउट है वो खत्म हो जाए क्लियर, ठीक है।
हाँ सर। हम्म
तो देखो बेटा, यह शुरुआत में और निर्देशात्मक प्रक्रिया के दौरान आयोजित किया जाता है।
सर अगर यहाँ पे लिख दे तो यहाँ पे मैं फॉर्मेटिव असेसमेंट लिख देता हूँ, फॉर्मेटिव असेसमेंट,
हाँ बिल्कुल ठीक है, जिसका उद्देश्य क्या दोस्तों देखोगे आप तो सीखने वाले कोई सीखने की प्रगति पर निगरानी करना कि बच्चे को सर समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, या सीखने वाले को उसके प्रदर्शन और सुधार की गुंजाइश पर विचार करने का मौका प्रदान करता है।
हम्म नहीं आ रहा।
यानी कि आपको फॉर्मेटिव सेशन के अंदर आप अपनी गलतियों को सुधार करके अपने आप को बेहतर बना सकते हो।
यानी कि सर यहाँ पे फीडबैक की बात करें, जब भी कभी फीडबैक की बात आएगी कि बच्चा कैसे सुधार करेगा तो फॉर्मेटिव में आ जाएगा सर, प्रतिपुष्टि करना।
हम्म बिल्कुल सर।
और क्या सर इसके अंदर जैसे देखो सर यहाँ पे प्रतिपुष्टि वर्ड आ गया सर, ये वर्ड इसका सबसे इंपॉर्टेंट है।
अब सर यहाँ परीक्षा, हाँ ये हाँ
हम्म
तो सर यहाँ पे देखो सर आपका यहाँ पर असाइनमेंट है, परीक्षाएं हैं, प्रोजेक्ट्स, क्विज और प्रतियोगिताओं का समूह चर्चाएं, समूह चर्चाएं, ये सारे के सारे सर किसके लिए हैं? रचनात्मक
सर इस पे सवाल जरूर बनता है, परीक्षा लेना है, असाइनमेंट देना, प्रोजेक्ट देना, क्विज देना, प्रतियोगिता करवाना, ग्रुप चर्चाएं करवाना, ये सब फॉर्मेटिव असेसमेंट के उदाहरण हैं, है ना?
उदाहरण है। अगर आप सर उदाहरण याद कर लोगे बच्चे ना, तो सर कम से कम उनको पता चल जाएगा कि हाँ हमें कब लगाना है फॉर्मेटिव असेसमेंट, कब लगाना है समेटिव।
हाँ फॉर्मेटिव लगाना है और कब लगाना है समेटिव, समेटिव।
क्योंकि सर जैसे आपको पता परीक्षा की बात करें तो सर पूछा जाता है भाई कितनी बार होते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट, एक साल में कितनी बार होता है?
हाँ हाँ फॉर्मेटिव असेसमेंट एक साल में कितनी बार होते हैं तो सर चार बार हो जाएंगे, और एक साल में सर समेटिव कितनी बार हो जाएंगे तो दो, ये समेटिव कितना है तो ये आप लोग बताएंगे, दो बार होगा, चार बार होगा, कितनी बार होगा।
बिल्कुल, ये बच्चे बताएंगे सर।
बेटा बात समझ मारिए, इंग्लिश पेडागोजी भी कराएं बेटा, मैडम अच्छा पढ़ा रही है और हम भी कराएं इंग्लिश पेडागोजी, टेंशन ना लो, ठीक है।
बिल्कुल सर,
यहाँ तक समझ में आ रहा है। आगे की बात करें, अब सर ये देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, ये समेटिव की बात कर रहे हैं, समेटिव असेसमेंट की बात कर रहे हैं, यानी योगात्मक आकलन की बात कर रहे हैं।
बिल्कुल।
अब इसमें क्या होगा सर,
अब सर यहाँ पे सर जैसे को एग्जाम्पल देख लेते हैं, लिखित परीक्षा और पेंसिल परीक्षण योगात्मक मूल्यांकन का संचालन करने के तरीके हैं, हाफ ईयरली या जो है ईयरली, है ना।
हम्म ये वेरी इंपॉर्टेंट, फुल ईयरली जो है,
क्योंकि सर हम जानते हैं, जैसे बताया आपने सर दो होते हैं, तो बच्चा यहाँ पे हाफ ईयरली या फुल देता है तो क्लास के एंड में देता है।
हम्म यहाँ यानी अर्धवार्षिकी और वार्षिकी की बात करेंगे, अर्धवार्षिकी और वार्षिकी जो है इसका उदाहरण हो जाएगा, या पेपर पेंसिल टेस्ट जो कहलाता है वो आपका सर किसमें आ जाता है, समेटिव में आ जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल सर,
बेटा बात समझ में आ रही है सर? बच्चे यहाँ लिख भी रहे हैं कि समेटिव जो है साल में दो बार होता है, दो बार होता है साल में।
बिल्कुल सर। यही सर पूरा मतलब है यहाँ पर कि यह बताता है कि एक अवधि में एक छात्र ने कितना सीखा, सीख लिया या नहीं सीखा, जो आप कह रहे थे सर सेम वही चीज।
हम्म एग्जैक्टली, यानी कि फाइनली यहाँ पे फैसला होता है कि फाइनली उसका कितना स्कोर आया, डेढ़ सौ में से 90 मार्क्स आए, 110 आए, क्या स्कोर आ रहा है या 120 आ रहे हैं, ये उसके ऊपर डिपेंड करता है। बात समझ में आ रही है, क्लियर हो रहा है? आगे चलें सर। ये देखिए ये आता है, लेकिन हम थोड़ा पीछे चलते हैं। अब थोड़ा सा पीछे वाले क्वेश्चन देखते हैं जिनका फॉन्ट समझ में नहीं आ रहा सर, उनको कोशिश करते हैं समझाने की।
पीछे जाएंगे सर अब। हम्म बिल्कुल
और मेरे स्टूडेंट्स इतने बढ़िया है सर, ये सारी चीजें समझ जाएंगे। सर जैसे यहाँ क्या लिखा हुआ है बेटा, इसको बिल्कुल ना पढ़े क्योंकि फॉन्ट की दिक्कत है, मैं आपको इंग्लिश में ही हिंदी पढ़ाने की कोशिश करूँ, हिंदी समझाने की कोशिश करूंगा।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
यहाँ पे क्या लिखा हुआ है सर, यहाँ पे
सर पहला पॉइंट है आपका to make assessment a useful and interesting process one should be careful about.
hmm interesting processing, यानी आकलन को सर अगर मुझे, आकलन को मुझे क्या करना है सर, अगर रुचिकर बनाना है, आकलन को क्या करना है, इंटरेस्टिंग बनाना है।
Yes sir.
आकलन को मुझे क्या करना है, अगर इंटरेस्टिंग बनाना है और क्या करना है, उपयोगी बनाना है, तो एक मास्टर जी को क्या करना चाहिए, बच्चे को इंटरेस्टिंग भी लगे उपयोगी लगे। मास्टर को क्या करना है, using a variety of ways to collect information. क्या करना चाहिए मुझे बच्चों के लिए बहुत सारे अलग अलग तरीके के वैरायटी ऑफ वेज यानी विभिन्न प्रकार के मुझे तरीकों का यूज करना चाहिए जिससे बच्चे के बारे में अलग अलग तरीके की इंफॉर्मेशन को इकट्ठा किया जा सके। एक ऑप्शन ये दे रखा है। यूजिंग टेक्निकल लैंग्वेज, बच्चे के साथ बहुत ज्यादा डिफिकल्ट भाषा का प्रयोग करेंगे सर, अलग अलग तरीके की भाषा का प्रयोग करेंगे। या बता रहे हैं यहाँ पर मेकिंग कंपैरिजन, बच्चे में क्या करेंगे बेटा, तुलना करेंगे, एक बच्चे की दूसरे बच्चे के साथ क्या करेंगे, तुलना करेंगे। या यहाँ पे बच्चे को लेबल कर देंगे, यानी बच्चे के ऊपर बांट देंगे बच्चे को कि बच्चा ये बच्चा कमजोर है, ये बच्चा स्ट्रांग है। देखो सर मैं कह रहा था ना ये रुकने वाले नहीं है। देखो सर इंग्लिश कुछ बच्चे ऐसे जो हिंदी मीडियम के लेकिन फिर भी आंसर दे रहे हैं।
सर अगर बच्चा मतलब समझ जाएगा क्वेश्चन का तो बच्चा अपना आंसर निकाल लेगा, ये मुझे पूरी उम्मीद।
हाँ। नहीं, क्वेश्चन तो सर हम समझाएंगे बच्चे को, चाहे कुछ भी हो जाए, क्वेश्चन तो हम लोग समझाएंगे।
हम्म।
और सर ये बड़े गर्व की बात है कि जो बच्चे रुके हुए हैं, चाहे वो 1800 है चाहे 2000, लेकिन सही आंसर दे रहे हैं कि बच्चे के साथ अलग अलग वैरायटी के तरीकों का उपयोग करेंगे ताकि ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करा जा सके। भाई बहुत बढ़िया, शानदार। और साथ ही देखो क्या है ना, कई बार सिचुएशन ऐसी एडवर्स हो जाती है, हमारे साथ भी ये है कि ये क्या हुआ, लेकिन क्या हुआ, या तो हम ना पढ़ाएं, यूट्यूब की क्लास है, लेकिन हमारी कोशिश ये है कि जो हमने मेहनत करी है वो आपको जरूर वहां तक डिलीवर हो। क्यों सर?
बिल्कुल सर बिल्कुल।
आगे चलें सर।
आगे बढ़ते हैं।
हाँ सर, यहाँ पे देखेंगे दूसरा पॉइंट क्या है,
The main purpose of assessment should be.
यानी आकलन का मुख्य उद्देश्य क्या है सर।
बिल्कुल सर।
आकलन का मुख्य उद्देश्य क्या है सर? अगर बात करें to point out the error, कि बच्चे की गलती का पता लगाना, बच्चे की गलती का पता लगाना, to measure the achievement of learner, बच्चे की उपलब्धि का पता लगाना कि बच्चे ने क्या पोजीशन ली है, to decide a student should be promoted to the next level, कि बच्चे को अगली क्लास में प्रमोट करना है कि नहीं करना है, या डायग्नोस करना और उसकी रेमेडी बताना, यानी कि बच्चे के प्रॉब्लम को जानना और उसका उसे सॉल्यूशन बताना। आप लोग बताएं एक बार। वाह भाई क्या बात है, बहुत शानदार सर। और काफी बच्चे यहाँ पे बहुत सही आंसर दे रहे हैं, लेकिन कुछ बच्चे कंफ्यूज भी हैं यहाँ पर सर।
कंफ्यूज तो होंगे सर।
आकलन की बात कर रहे हैं बेटा, आकलन का मेन उद्देश्य क्या है? क्या बच्चे की गलती पता लगाएंगे वहां पे, या बच्चे की अचीवमेंट, बच्चे ने कितना सीख पाया, बेटा आकलन की बात कर रहा है, इवेल्युएशन की बात नहीं कर रहा है। ये बताएंगे बच्चे को प्रमोट करें, या बच्चे की कमी का पता लगाएंगे और उसमें कैसे सुधार किया जाए, कैसे सुधार किया जाए। और काफी बच्चे बता रहे हैं डी ऑप्शन होगा बेटा। यहाँ पे क्या होगा, फीडबैक दिया जाता है कैसे सुधार करना है और क्या करना है। मेरे साथियों समझ में आ रहा है, सबको क्लियर हो रहा है? तो डी इसका सही आंसर हो जाएगा, दंगल, डी फॉर दंगल, बिल्कुल सही बता रहे हैं। आगे चले सर, आगे चले,
ये रहा अगला सवाल।
तीसरा सवाल
Which of the following is not an appropriate tool for formative assessment?
sir, आपका वाला सवाल Formative assessment, यानी कि इनमें से रचनात्मक आकलन, दोस्तों ध्यान रखिएगा, रचनात्मक आकलन के लिए कौन सा माध्यम सही नहीं है,
Hmm यस सर,
कौन सा माध्यम यहां पे सही नहीं है, एक बार ये जरा बताएं, रचनात्मक आकलन के लिए कौन सा माध्यम सही नहीं है। ठीक है बेटा, कारण का पता लगाएंगे, बिल्कुल सही कह रहे हो। अब यहां पे देखो, अभी सर ने बताया था यहां पर कि बच्चे को असाइनमेंट देना, आपने जो सर पॉइंट नोट कराया ना उसमें बहुत सारे सवाल बन रहे हैं।
बिल्कुल सही है,
या बच्चे से ओरल क्वेश्चन पूछना, जैसे सर मौखिक सवाल पूछ लेते हैं, चलो बेटा इसका आंसर बताओ, जैसे मैं आप लोगों से पूछ रहा हूं, या बच्चे का टर्म टेस्ट लेना, या बच्चे से क्विज कराना और गेम्स। यहाँ पे क्या पूछा गया है जो कि नहीं है, यानी जो गलत है वही सही है।
बिल्कुल सर।
ठीक है, अब काफी बच्चे बता रहे हैं सर यहाँ पे क्या हो जाएगा सर कि सी, कई लोग सर सी ऑप्शन बता रहे हैं, कई लोग बी भी बता रहे हैं, कंफ्यूज होते हैं सर यहाँ पर कौन सा बेटा नहीं है।
बी, कई लोग भी बता रहे हैं, थोड़े कंफ्यूज होता है सर, नोट पूछा है।
देखो टर्म टेस्ट बता रहे हैं सर, कई लोग इतना कॉन्फिडेंट है पूरा नाम लिख के बता रहे हैं। तो सर क्या कहोगे, जो बच्चे टर्म टेस्ट बता रहे हैं उनके लिए सर क्या करना चाहिए, ताली बजानी चाहिए, क्योंकि बेटा क्या नहीं होगा वो यही होगा।
सर, ताली जानी चाहिए।
इसे बोलेंगे बेटा सत्र परीक्षा, इसे सत्र परीक्षा बोलेंगे। मेरी बात समझ में आ रही है? सत्र जो टर्म टेस्ट होते हैं, बात क्लियर हो रही है, बहुत शानदार। ठीक है, पीडीएफ बेटा आपको टेलीग्राम पर मिलेगा, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलेगा, हाँ पीडीएफ आपको इसकी मिल जाएगी, उसकी टेंशन ना ले।
पीडीएफ मिल जाएगा बेटा आपको ध्यान रखना,
समझ में आ रहा है यहाँ तक? अगला सवाल आता है सर, है, चलो ये बहुत बढ़िया, क्रिस्टीना। अब देखो सर ये बहुत ही प्यारा सवाल और बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। Christina took her class for a field trip and after coming back she discussed the trip with her student. Christina क्या कर रही है, बच्चों को ट्रिप पर लेकर जाती है, बच्चों को घुमाने के लेकर जाती है और घूम के आने के बाद उस पर उससे सवाल पूछती है। क्या करती है, ट्रिप से आने के बाद क्या कर रही है बेटा, उस पर सवाल पूछ रही है। अब मुझे ये बताइएगा ये इन तीनों में से कौन सा, चारों में से कौन सा होगा अधिगम के लिए? इसमें क्या है, अधिगम का आकलन, इसका मतलब क्या है? अधिगम के लिए आकलन, दूसरा ऑप्शन। तीसरे ऑप्शन में क्या है? लर्निंग फॉर असेसमेंट, यानी कि ये ऑप्शन ही अलग है बेटा, और लर्निंग ऑफ असेसमेंट आप अगर देखोगे ये तो हमने करा ही नहीं है और ये करने की जरूरत भी नहीं है, ये ना तो हमने करा है ना करने की जरूरत है। वाह भाई वाह, क्या बात है सर, बहुत बढ़िया। और काफ़ी स्टूडेंट्स अच्छा रिस्पॉन्स कर रहे हैं और एक कॉन्फिडेंस आ रहा है देख के,
ये सब अच्छा है। हम तो यही चाह रहे थे कि बच्चों को ये जो तीन टर्म है, assessment as a learning, assessment for learning, assessment as learning, ये तीनों पॉइंट आपका क्लियर हो जाए बच्चा बस केवल।
क्लियर हो जाए as learning. हम्म, क्या बता रहे हैं sir? Assessment for learning Hindi में क्यों नहीं आ रहा है बच्चे मेरे? कुमारी गुप्ता, कुमारी दीपा यही बताया बेटा, आज स्टूडियो में प्रॉब्लम की वजह से हमें ये फॉन्ट क्लास ही नहीं हो पा रही थी, लेकिन हमने कहा नहीं सर जितनी भी क्लास होगी जहां से भी होगी करेंगे जरूर।
भाई आज एक्चुअली में ना जिस स्टूडियो में क्लास ले रहे हैं उसमें ये जो हमारा जो बोर्ड है इसके अंदर ये फॉन्ट नहीं है, इस वजह से इसने एक्सेप्ट नहीं किया है। और देखो कौन सी लैंग्वेज आ रही है, अगर आपको अगर पता है बेटा ये कौन सी लैंग्वेज है तो जरूर बताइएगा मुझे।
कमेंट करके जरूर बताइए कौन सी लैंग्वेज है नीचे, क्योंकि हम तो इसे पढ़ नहीं पा रहे हैं, ठीक है, हम तो इसे पढ़ नहीं पा रहे हैं, आप लोग प्लीज जरूर बताइएगा, ठीक है भाई।
हाँ हाँ
तो इसका आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? असेसमेंट फॉर लर्निंग हो जाएगा, असेसमेंट ऑफ लर्निंग हो जाएगा, क्योंकि ट्रिप से आने के बाद उस पर सवाल पूछा जा रहा है। यहां तक हो गया बच्चे क्लियर? आगे चलें, ये वाला आपका सवाल सर क्या कहोगे इसके बारे में? ये वाला आपका सवाल सर होमवर्क में दिया जाएगा, क्योंकि और वो ट्रेन वाला कौन सा उसका दिखा रखा है कुछ है, उसने भेजा हुआ है, हैं बेटा?
बिल्कुल सर। हाँ सर दिखा दो एक बार उसको। हाँ हाँ
अभी मैं आपको एक चीज दिखाना चाह रहा हूँ, हैं?
मैं टेलीग्राम भेज देता हूँ उसको, टेलीग्राम पर।
एक तब तक आप ये सवाल पढ़ लीजिए, सवाल पढ़ लीजिए क्या है। Assessment dash learning influences learning by reinforcing the dash between assessment and instruction. Assessment dash learning influences learning by reinforcing the between assessment and this. ये एक बड़ा ही टिपिकल सवाल है, ये क्या है, बड़ा ही टिपिकल सवाल है। मेरा सही था, वाह भाई अमेजिंग, जो लोग सही आंसर दे रहे हैं ना। कृति देव फॉन्ट है सर इंग्लिश में, क्या बात है, बहुत बढ़िया सर, बच्चों को फॉन्ट भी पता है, वाह भाई वाह क्या बात है। यानी यानी पूरी मास्टर वाली छवि आपके दिमाग में सेट हो चुकी है। भेज दे सर, भेज दे सर।
हाँ सर। हम्म।
चलो भाई एक बार वो देख लेते हैं, अभी हम आपको कराने क्या वाले हैं। किस पे पीसीआर
आपके आपके वाले में
कौन से बंद करना सर एक बार? अगर हम यहाँ पे बात करें,
एक मिनट, ये तो है,
हम्म
दोबारा करो उसको एक बार। अब खोलिए
बस सर बंद करें, दोबारा खोलो, वहाँ से बंद कर दो, ठीक है। कहाँ गया यहाँ पे?
डेस्कटॉप पे होगा।
हाँ
बहुत मेहनत करनी पड़ती है तुम लोगों के लिए भाई।
आप समझ नहीं सकते यार क्या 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 नहीं करना पड़ता है यार पढ़ाने के लिए। अभी भी आया नहीं है तो कोई बात नहीं दोस्तों, कोई बात नहीं। एक मैं आपको चीज बता दूं,
ठीक है, ये तो नेशनल वाला है।
नेशनल पार्क है, कोई बात नहीं बेटा। अभी क्या कराने वाले सर मैं इनको दिखा देता हूँ।
इस पर आगे देखें क्या, इस पर आ जाए तो
हम्म बेटा जितने भी सारे आपके कौन से वाले सवाल हैं आपके सर किसके मानचित्र वाले ट्रेन वाले, जितने भी ट्रेन वाले सवाल हैं वो सारे के सारे आपको इस छोटके वीडियो मिलने वाले हैं।
ट्रेन ट्रेन वाले।
सभी लोग इस छोटके वीडियो में आ जाइएगा, ठीक है बेटा? बात क्लियर हो रही है? तो शुरू करें सर, शुरू करते हैं एक बार।
हाँ सर।
इस पे भी आया नहीं है, कोई बात नहीं साथियों, आप इस वाले क्वेश्चन का होमवर्क में आंसर दीजिएगा। पीपीटी कहाँ की बोली?
पीपीटी सर बंद करवा दी है और पीसीआर खोल लेते हैं एक बार।
कोई बात नहीं, पीपीटी तो मिल जाएगी सर।
ये आ गया।
ये आ गया, आखिर आपने भेज ही दिया सर।
यस सर
तो ट्रेन से कहाँ घुमाने लेके जा रहे हैं, इस पर शॉर्ट वीडियो आपको मिलने वाला है। आप सभी लोग इस ट्रेन से घूमने के लिए हो जाओ तैयार, और कम से कम दो नंबर पक्के कर सकते हैं सर यहाँ पे, कम से कम दो नंबर पक्के कर सकते हैं।
कम से कम सर।
तो आप सभी लोगों का इस वाले सेक्शन में स्वागत है बेटा।